दोस्तों, मैंने मंगाया है adenium के कुछ प्लांट और देखिए ये पार्सल आ गया है अपने पास। मैंने इसे हॉर्टिकल्चर किंग कोलकाता से मंगाया है और इनके डिटेल डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा। आइए फटाफट से खोल के और देखते हैं प्लांट कैसा आया है। पैकिंग तो काफ़ी बढ़िया दिख रहा है, तो फटाफट से इसे खोलते हैं और देखते हैं अंदर प्लांट कैसा है, हेल्दी है या फिर कैसा है, वो तो अब खोलने के बाद पता चलेगा। ऐसे मैंने पहले भी इनसे कुछ प्लांट मंगाए हैं, वो भी काफ़ी बढ़िया आए थे और उसी को देख के मैंने इस बार फिर ऑर्डर कर रखा है। खोल के दिखाता हूँ क्या क्या आया है। मैंने चार प्लांट मंगाया था, इसमें मैंने रोज़ी वैरायटी वाले प्लांट मंगाए हैं, पहले भी मंगाया था मैंने, अभी उससे रिपोर्ट किए हुए कुछ दिन हुआ, अभी अब आगे का देखते हैं। दो तो मैंने छोटे और दो बड़े मंगाए हैं। इनके पास अलग-अलग वैरायटी का मिलता है, कुछ तो जैसे मदर प्लांट हो, अरेबिकम हो। तो मैंने अभी जो ये मंगाया है, ये देखिए प्लांट कौन से हैं। पैकिंग तो बहुत बढ़िया दिख रहा है, ये पेपर में रैप करके दिए हैं। ये मेरे शॉप पे आया और मुझसे कंट्रोल नहीं हुआ, मैं यहीं पे इसका अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ और इसी एक्साइटमेंट में वीडियो भी ये बना के आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये प्लांट सारे, पहले सारे प्लांटों को बाहर निकालते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है, कैसा है। ये तीन, ये चौथा प्लांट, तो चार प्लांट आए हैं अपने पास। चलिए खोल के देखते हैं, इस कागज़ को हटाते हैं फिर इसे खोलते हैं। मैंने पहले भी इनसे प्लांट मंगाया है और प्लांट इनके पास काफ़ी बढ़िया बढ़िया रेंज में रहता है, अपने हिसाब से आप ले लें। ये देखिए काफ़ी बढ़िया caudex है, 224 नंबर का ये है फ्लावर। और इसके फ्लावर मैं दिखाता हूँ आपको ये कौन सा फ्लावर आएगा। दूसरा है, दूसरा ये प्लांट है, इसका नंबर है शायद 206 होगा या 205, ऐसा ही कुछ मैंने मंगाया था। 206 इसका है, 206, इसका भी caudex काफ़ी बढ़िया है। और दो प्लांट और है, ये देख लेता हूँ ये कौन सा है। ये शायद 58 है, हाँ ये 58 है। इसका caudex भी बढ़िया दिख रहा है, प्लांट सारे बढ़िया कंडीशन में आए हैं और इसके तो अभी पत्ते भी नहीं झड़े हैं, इस ये और ज़्यादा बढ़िया कंडीशन में दिख रहा है।
ये है 102 नंबर का। इसके caudex थोड़े से दब रहे हैं, लेकिन प्लांट काफ़ी हेल्दी है और फ्रेश भी है। तो ये चार प्लांट, अब हम इन चारों को इनका जो है वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद थोड़ी देर के लिए हम इसे फंगिसाइड और जो अपना प्लांट ग्रोथ प्रमोटर है उसका एक घोल बनाएंगे। आपके पास वो ना हो तो सिर्फ फंगिसाइड में ही आप डाल के धो लें और इसके बाद एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन आप अपने हिसाब से इसे छाया में रख दें। आपके यहाँ जैसा टेम्परेचर हो उस हिसाब से पौधे को छाया में रख के और बढ़िया टेम्परेचर आने का इंतज़ार कीजिए। देखिए मैंने इसे घोल में डुबाया। इसमें मैंने ये नवल का ताकत है जिसे मैंने ये दो लीटर पानी में दो ग्राम डाला है और दो ढाई ग्राम मैंने डाला है फंगिसाइड और इसका घोल बना के मैंने इसमें इन चारों प्लांटों को डुबाया है। इसमें मैं दिखा दूँ, मेरे पास ये जो साफ कंपनी का आता है उसी का है, लेकिन मैंने इस हॉर्लिक्स के डब्बे में भर रखा है। अब इस, इसे घोल में घंटे भर के लिए छोड़ देंगे और छोड़ने के बाद इसे हम एक घंटे बाद, दो घंटे बाद आपके यहाँ जैसा आपको बढ़िया लगे उस हिसाब से आप इसे निकाल के वापस धूप में रख दीजिए और फिर इसका रिपोर्टिंग करेंगे। इसके रिपोर्टिंग का वीडियो मैं अगली भाग में आपको दिखाऊंगा। चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियो हमेशा रेगुलर अपडेट पाने के लिए और इसके रिपोर्टिंग देखने के लिए।